हर किसी के बैच वाइज, हर किसी के बैच वाइज, समरी वाइज, हर किसी के मैं उसके ऊपर चल रहा है काम। कल आपको देखो, अब क्वेश्चन अपडेट का था, स्टार भी लग गया, स्टार बोल रहे थे। और इनफैक्ट मैं सारे के सारे जो पुराने रिकॉर्डेड है चाहे नए रिकॉर्डेड अच्छे क्वेश्चंस हैं उसके साथ मैंने मर्ज करके कराया। कॉर्पोरेट की क्लास में मैंने समझा दिया था कि जो वीडियो मिक्स हुआ है कैसे हुआ, आपके फोल्डर में जाके देखिएगा, फोल्डर में पता चल जाएगा, बता दिया कि भाई कैसे कैसे आपको पढ़ना है, किस चीज का प्रिंट आउट निकाल के आप देखिएगा, वहां पे इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट के नाम से मैंने डाल दिया एक, उसके अंदर आपको मिल जाएगा। चलिए एनीवेज मैं टाइम टू टाइम बताता रहूंगा, और ऐसा नहीं है मैं पेपर आपका, आप अपने ऊपर ट्रस्ट रखिए कि सर, और आप ना कुछ टाइम इसको पढ़ के देखिए, पेपर बहुत अच्छा हो सकता है अगर आप सही डायरेक्शन में पढ़ लेते हो, ठीक है। चलिए sir, books of seller, books of seller पहले कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, फिर बात की बाद में करेंगे। मान लेते हैं ये कंपनी है, आप समझिएगा, एक कंपनी है एक्स वाई जेड लिमिटेड और एक कंपनी है पी क्यू आर लिमिटेड। यहां पे दो सर्कमस्टांसेस, एक ये कंपनी है, अब ये मान लेते हैं सेलर कंपनी है और ये मान लेते हैं बायर कंपनी है। इसकी तो अकाउंटिंग हमारी डन हो चुकी है। बायर कंपनी क्या क्या काम करेगा सर? अगर बायर कंपनी की हम बात करें तो बायर कंपनी में किसी की बैक आई है, भाई ऐसी बेकार बातें क्यों करते हो, किसी की बैक आई है, कोई फेल तो नहीं हुआ है, उनसे क्या सीखना चाहते हो जो फेल हुए हैं, या फिर बैक आ गई है उनसे क्या देखोगे कि कैसा पेपर था नहीं था। तो आप ये सोचो ना, बहुत बच्चे पास होते हैं इसमें। देखो बुक्स ऑफ बायर की बात करें, बुक्स ऑफ बायर के अंदर क्या है कि हमें क्लियर है कि भैया बुक्स ऑफ बायर के अंदर कि हमें क्या क्या बनाना है, पहले पीसी निकालेंगे, फिर जनरल एंट्री करेंगे, फिर बैलेंस शीट बनाएंगे, तीन ही पॉइंट था। अब बुक्स ऑफ सेलर की बात करें तो बुक्स ऑफ सेलर में दो काम होता है, एक तो आपको करना होगा जर्नल और एक करना होता है आपको लेजर। इसके अंदर बैलेंस शीट तो बनेगा नहीं क्योंकि कंपनी बंद हो रही है, तो बैलेंस शीट तो इसका खत्म होगा, बैलेंस शीट बनेगा थोड़ा ना। हाँ ये हो सकता है कि आपको इसका जर्नल पूछ ले, इसकी बैलेंस शीट पूछ ले, यानी जरूरी नहीं है कि सिर्फ बुक्स ऑफ बायर पूछे, ऐसे पूछ सकता है कि इसका लेजर बनाओ और इसका जर्नल करो।
या कह सकता है, जैसे अभी हम क्वेश्चन देखेंगे उसमें सारी चीजें मेंशन होगा। तो हम जर्नल ना हम बाद में करेंगे, पहले हम लेजर को समझ लेते हैं एक बार। लेजर में क्या होगा नॉर्मली, अगर आप मैं किसी भी बुक्स ऑफ बायर की बात करूँ तो आप ध्यान दीजिए कि आप इस कंपनी का क्या खरीदेंगे सर, इस कंपनी के आप सारे एसेट्स और सारे लाइबिलिटी खरीद लेंगे, सारे एसेट्स और सारे लाइबिलिटी को अपने पास ले लेंगे। और एक बात ध्यान रखना, हमने जो बुक्स ऑफ बायर किया है ना उसमें एक ही मेथड किया, अभी मर्जर वाला रहता है वो पहले हम बाद में करेंगे, पहले ये देख लें। तो अब यहाँ पे ये बैलेंस शीट अगर हम मान लें तो बैलेंस शीट में इधर क्या होगा, सारा का सारा आप इमेजिन कर सकते हो क्या क्या हो सकता है, building, land, plant, machinery, prepaid, सारी चीजें हो सकता है यहाँ पे, ठीक है। इमेजिन करिए, मैं साफ सिंपल रख रहा हूँ। यहाँ पे हो सकता है हमारा इक्विटी शेयर कैपिटल, यहाँ पे हो सकता है रिजर्व एंड सरप्लस, और यहाँ हो सकता है हमारा जैसे कि क्रेडिटर वगैरह, डिबेंचर वगैरह। ये तो जब कभी भी हम रियलाइजेशन करते थे, जब ट्वेल्थ क्लास में किया करते थे रियलाइजेशन, तो उस टाइम पे हम क्या करते थे, सारे एसेट्स जितने भी थे इन सभी को सेंड कर देते थे रियलाइजेशन अकाउंट में। और कैसे सेंड करते थे सर, एक बहुत छोटा सा अकाउंट बना लिया करते थे रियलाइजेशन, और रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर हम यहां लिखते थे सन्ड्री एसेट्स, और सन्ड्री एसेट्स के बाद यहाँ पे सारे के सारे एसेट्स लिख देते थे, लैंड एंड बिल्डिंग होगा, चाहे प्लांट एंड मशीनरी होगा, चाहे आपका गुडविल होगा, कोई भी व्हाटएवर, सारे एसेट्स को यहाँ लिख दिया करते थे। तो इस प्रोसेस को यहाँ से सारे एसेट्स को उठाकर, यहाँ से सारे एसेट्स को उठाकर कहाँ लेके जाना, एक अकाउंट के अंदर लेके जाना, ये रियलाइजेशन अकाउंट में, इसको बोला जाता है प्रोसेस ट्रांसफर करना एसेट्स को। एसेट्स को क्या कर देना, ट्रांसफर कर देना। लेकिन जब सर इस बैलेंस शीट के सारे एसेट्स ले जाने का मतलब है कि इसके सारे एसेट्स ये ले रहा है, लेकिन कई बार ये पता है क्या करता है, बोलता है हम तेरा ये वाला एसेट्स लेंगे नहीं, जा बेकार एसेट्स हम क्यों लेंगे तेरा ये एसेट्स। तो ऐसे सिचुएशन में इसके एसेट्स दो चीजें हो सकती है, इनके एसेट्स के साथ दो काम हो सकता है सर। क्या हो सकता है इसके एसेट्स के साथ, या तो बायर कंपनी इसका एसेट्स ले रहा होगा नहीं, या तो नहीं ले रहा होगा। अब बायर कंपनी ले रहा हो चाहे नहीं ले रहा हो, सारे एसेट्स यहां ट्रांसफर करने हैं, पहली बात तो आप ये समझ लीजिए, ठीक है ना। तो या तो बायर कंपनी बोलेगा मैं तेरा ये एसेट्स नहीं लूंगा, कोई बात नहीं मत ले भाई, मैं तो यहां लिख लूंगा, ठीक है। यानी यहां पे हम सारा का सारा एसेट ट्रांसफर करेंगे। दूसरा एक और ऑप्शन अवेलेबल होता है कि बायर कंपनी जो एसेट्स नहीं लेता, तो जो एसेट्स नहीं ले रहा है उसको हम बे-, बेच के फिर हम उससे पैसा नेट प्रॉफिट लॉस दिखा देते हैं। पहले हम सिंपल वे में चलते हैं, ठीक है ना। यानी जो भी मेरे बैलेंस शीट का एसेट्स होगा सारा यहां ट्रांसफर कर देंगे। सर कैश को भी ट्रांसफर करेंगे? जी हाँ, कैश को भी ट्रांसफर किया जाएगा। पहले कैश को ट्रांसफर नहीं किया जाता था, कब? ट्वेल्थ क्लास के अंदर। लेकिन यहां पे हम उसके कैश को भी ट्रांसफर करेंगे। इसका मतलब सर अगर बायर कंपनी बोलता है मैं तेरा कैश भी लूंगा तो कैश यहां आ जाएगा, बायर कंपनी मना कर देता है कि मैं तेरा कैश नहीं लूंगा तो यहां कैश नहीं आएगा। एक मेन बात याद रखने वाला है। यानी सर सारे एसेट्स को ट्रांसफर करने में याद क्या रखना है हमें, नोट, नोट, व्हेन, जब सारे assets, when all asset transfer then cash may be transfer to realisation account subject to, sir subject to मतलब if cash taken by purchaser company. अगर परचेजर कंपनी बोलता है भैया मैं तेरे कैश भी लूँगा तब तो कैश चला जाएगा रियलाइजेशन में, और if cash not taken by purchaser company, अगर परचेजर कंपनी कैश को लेने से मना कर दे then not transfer to realisation. मैंने ये लिख दिया, ये लंबी चौड़ी बात है, ऐसे लिख दी है ताकि कभी आपको याद रहे। इस केस में हम ट्रांसफर कर देंगे और इस केस में नहीं करेंगे। तो समझ में आया? सारे के सारे एसेट्स आप कहाँ ले जाओगे? रियलाइजेशन में ले जाएँगे। पहले कैश नहीं ले जाते थे, अब कैश भी ले जाएँगे, लेकिन वो कैश पे देखना पड़ेगा सर। कैश में क्या देखना पड़ेगा? अगर कोई एसेट्स, अगर कोई कैश परचेजर कंपनी बोलता है मैं लेके जा रहा हूँ, बैंक में लेके जा रहा हूँ, तब तो जाएगा, अगर मना कर देता है तो नहीं जाए। चलिए सर, एसेट्स के अंदर ना कुछ ऐसी भी चीजें होती है जैसे कि प्रॉफिट एंड लॉस। अभी रिकंस्ट्रक्शन हाल फिलहाल में ही किया है हमने, तो एसेट साइड में क्या देखने को मिलता था? प्रॉफिट एंड लॉस। या एसेट साइड में आपको ये भी दिख सकता है प्रिलिमिनरी एक्सपेंस। तो ये दोनों चीजें आपका इसके अंदर ट्रांसफर नहीं होगा। यानी सारा एसेट ट्रांसफर करेंगे तो हमें सावधानी करना पड़ेगा कि कोई ऐसा एसेट जिसे मैंने value asset, value less assets कहा था या फिक्टिशियस एसेट्स कहते हैं, उस एसेट्स को यहाँ पे ट्रांसफर नहीं किया जाएगा। ठीक है, सेम सारा का सारा लाइबिलिटी, टोटल लाइबिलिटी जो है वो सारा का सारा लाइबिलिटी यहाँ ट्रांसफर हो जाएगा बाय साइड। सारा का सारा लाइबिलिटी कहाँ ट्रांसफर हो जाएगा हमारा? बाय साइड में। जैसे मेरे पास ये जो भी लाइबिलिटी है, मान लो ये लाइबिलिटी कहाँ चले जाएगा हमारा? बाय साइड के अंदर ट्रांसफर हो जाएगा। लेकिन लाइबिलिटी में ये हिस्सा कभी भी ट्रांसफर नहीं होगा, ये बात आपको ध्यान रखना है, ये वाला हिस्सा नहीं ट्रांसफर होगा। तो पहला पॉइंट, सारा एसेट ट्रांसफर करना है।
और कैश के ऊपर थोड़ा ध्यान देना है और वैल्यू लेस एसेट्स को करना ही नहीं है। दूसरा पॉइंट, सारी लाइबिलिटी को ट्रांसफर करेंगे लेकिन रिजर्व एंड सरप्लस और इक्विटी शेयर को ट्रांसफर नहीं करेंगे। पहले भी आप रियलाइजेशन में याद करो तो शेयर कैपिटल और reserve and surplus partners capital में चला जाया करता था। समझ में आई बात आपको? इसके बाद सर अब सारा कैपिटल, अब हम ये सारा एसेट्स को पहले हम क्या करते थे, बेच दिया करते थे, सोल्ड कर दिया करते थे। अब इन एसेट्स को मैं भी दोबारा फिर से बताऊंगा, इन सारे एसेट्स को नहीं बेचा जाएगा क्योंकि इसके बदले हमें एक वैल्यू मिल रहा है। अगर मैंने इस एसेट्स को बेच दिया तो इसका मतलब मार्केट में जाके बेच दिया तो भैया उसको कहां मिला, जिस जो खरीद रही है कंपनी। इन सभी एसेट्स और लाइबिलिटी के बाद जो पीसी आता था ना, वो पीसी यहां पे आ जाएगा। पहले मुश्किल था रियलाइजेशन, सारे एसेट्स को बेचो फिर लाइबिलिटी को पेमेंट करो, अब यहां नहीं है, उस सबके बदले क्या आ जाएगा, नेट, क्योंकि पीसी क्या होता है, एसेट्स और लाइबिलिटी को नेट करके होता है, वो भी मार्केट वैल्यू। तो यहां पे क्या आ जाएगा, पीसी। जो एसेट्स कंपनी ने नहीं लिया और मैंने यहां लिखा उसको बाय बैंक से बेच देंगे, और जो लाइबिलिटी कंपनी ने उसको हम यहां दिखा। मैं अभी फेयर करके दिखाऊंगा, अभी रफली आइडिया दे रहा हूं। तो सर क्या रफली आइडिया मिला कि सारे के सारे एसेट ट्रांसफर हो जाएंगे रियलाइजेशन में और एसेट्स बिकेंगे नहीं, उस एसेट्स के बदले क्या लिखा जाएगा, परचेज कंसिडरेशन, यानी जिस कंपनी का नाम है वो लिखा जाएगा। सारे लाइबिलिटी भी ट्रांसफर हो जाएगा, ये भी पेमेंट नहीं होगा, इसके बदले हो जाएगा। लेकिन एसेट्स लाइबिलिटी ट्रांसफर करने के बाद हमें एक बात ध्यान रखनी है कि एसेट्स में कैश बैलेंस ट्रांसफर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। सेम लाइबिलिटी के अंदर आपके सारे लाइबिलिटी चले जाएंगे, लेकिन जो एसेट्स बिक भी सकता है और नहीं भी बिक सकता, डिपेंड करेगा। अभी मैं फॉर्मेट बनाऊंगा तो समझ में आ जाएगा। इसके बाद एक बनाना पड़ेगा हमें equity share holder account, equity share capital account. तो जो इक्विटी शेयर होल्डर होगा, इक्विटी शेयर होल्डर का सारा चला जाएगा, ये equity share reserve and surplus, और एक बनेगा प्रेफरेंस शेयर का कैपिटल अकाउंट, और लास्ट एक बन जाएगा परचेजर कंपनी का। तो हम बेसिकली यहाँ पे चार अकाउंट, मैं मेन मैं बोलूं तो आपको दो ही अकाउंट मेन रहेगा, एक ये और एक कैपिटल अकाउंट। बाकी के अकाउंट में तो एक दो एक दो एंट्री आएंगी। तो अगर हम इसको चले लेके लेके चलें, अगर हम इसे समझे ठीक से, चलिए अगले पेज पे आते हैं। मैं अगर ठीक से समझूं इस फॉर्मेट को तो आप समझिएगा, अगर आपने फॉर्मेट समझ लिया तो सवाल हो गया समझिए, फॉर्मेट नहीं समझा तो कुछ नहीं हुआ समझिए आप। तो फोकस करके फॉर्मेट समझना है, इस फॉर्मेट के अंदर मैं सारी चीजें करूंगा। सर ये बैलेंस शीट ओल्ड वाली कौन सी है? बैलेंस शीट ओल्ड वाली मैं शो कर रहा हूं, बाकी एग्जाम में नई वाली भी आ सकती है, ओल्ड वाली बनानी नई वाली होगी हमेशा, बनानी हमेशा नई वाली होगी आपको। चलिए सर ठीक है, चलिए, और इसे ना थोड़ा सा माइंड में आप लेके चलिए कि आपने डिसोल्यूशन पढ़ा हुआ है, कुछ कुछ वैसा है, थोड़ा जल्दी क्लिकिंग हो जाएगा। एक हो गया रियलाइजेशन अकाउंट, ठीक है सर। इसके बाद एक अकाउंट कौन सा बनेगा सर? एक अकाउंट बनेगा शेयर कैपिटल अकाउंट, और ये बहुत छोटा सा बनेगा सर, और कोई भी बन सकता है। एक बन जाएगा हमारा बुक्स ऑफ बायर, बताएंगे अभी क्या चीज है, पहले दो पे फोकस रखना है हमें, फिर इसके बाद देखेंगे। यह है रियलाइजेशन अकाउंट, यहां पर्टिकुलर अमाउंट अमाउंट। मैंने यहां कहा आपको क्या सर, यहां कहा मैंने आपको शेयर होल्डर अकाउंट, ठीक है। बैंक अकाउंट भी बनेगा लेकिन अभी उसकी डिस्कशन नहीं करेंगे हम लास्ट में, ठीक है। और एक बन जाएगा हमारा, इसके ऊपर मैं नाम, क्योंकि मैं बुक्स वाले नाम ना जनरली नहीं लिखता जल्दी से, पहले आपको समझ में आ जाए हाँ ये तो वही अकाउंट है, नहीं तो ऐसा लिखा होता है in the books of this account this और इन द बुक्स ऑफ इस, तो बच्चा समझ नहीं पाता। हमें सीधी सी बात है, ये करा और शेयर होल्डर का अकाउंट बनाया। यहां पे हमें क्या करना है सर, यहां पे हमें सबसे पहले काम ये करना है, यहां पे टू सन्ड्री एसेट्स लिख लेना है, सन्ड्री एसेट्स लिख लेना है। सन्ड्री एसेट्स में क्या क्या आ सकता है सर? सन्ड्री एसेट्स में सारी चीजें आ सकती है, जैसे plant and machinery, plant and machinery, debtor, building, cash, cash नहीं, स्टॉक, एंड मेरे हिसाब से जब मैंने यहां एसेट्स लिखा इन्वेस्टमेंट, ये सारा एसेट्स यहां पे एज इट इज आ जाएगा, ठीक है ना। और ये सब जितने भी आएंगे ये सब आएंगे आपके बुक वैल्यू पे, ये सब जितने भी आएंगे ना वो सब आएंगे आपके ये वाले सारे के सारे बुक वैल्यू। बुक वैल्यू का मतलब जो बैलेंस शीट में डिजिट है ना उसी डिजिट पे उठाकर लिख देना है, ये सारा आएगा बुक वैल्यू पे, यानी जो पुरानी वैल्यू थी। अब एक अमाउंट ऐसा है जिसके ऊपर सब्जेक्ट लग जाएगा, यानी कैश या फिर बैंक, ये तब आएगा if buyer अरे if buyer company taken, buyer company, अगर बायर कंपनी ने लिया तभी आ सकता है साहब। इसके बाद इसका टोटल करके यहाँ दिखा दो। पहले ये वाला पॉइंट समझ में आया। अब इस एसेट्स में वो भी एसेट्स है जो बायर कंपनी खरीद रहा है और जो वो भी एसेट्स है जो बायर कंपनी नहीं खरीद रहा है, लेकिन कैश के केस में ऐसा नहीं है, अगर बायर कंपनी ले रहा है तभी लिखेंगे, अदरवाइज नहीं लिखेंगे। ये वाले एसेट्स में आपको ये नहीं देखना कि बायर टेकन कर रहा है नहीं कर रहा, दोनों दो तरीके से कर सकते हैं, लेकिन मैं पहले सिंपल वाले से करूँ, बस कैश पे आपको ध्यान देना। सर सारे एसेट्स में हम क्या क्या छोड़ देंगे यहाँ पे, profit and loss, asset side में जो होता है फिक्टिशियस एसेट्स। सेम ऐसे यहाँ पे हम सारा का सारा क्या लिख लेंगे sir, by sundry liability, by side में लिख लेंगे by sundry liability. Sir by sundry liability में क्या क्या आ सकता है सर, वेरी सिंपल, क्रेडिटर, अरे क्या क्या आ सकता है, creditor, bills payable, debenture and etcetera, और भी बहुत सारी बातें हैं जो आ सकता है। और ये सब भी किस वैल्यू पे होगा सर, ये सब भी किस वैल्यू पे होगा, बुक वैल्यू। बुक वैल्यू का मतलब होता है जो डिजिट और जो वैल्यू बैलेंस शीट में दिखाई गई है उसी वैल्यू पे लेंगे, उसी को कहा जाता है बुक वैल्यू। बड़ी सीधी सी बात है सर। ये सब लेने के बाद अब यहाँ पे <clears throat> यहाँ पे बाय साइड में लिखेंगे जो कंपनी खरीद रहा है हमारी कंपनी को, यानी जैसे कि मान लेते हैं कि एक बी कंपनी ले लेते हैं, बायर कंपनी है, बी लिमिटेड बायर कंपनी है, और एस लिमिटेड ले लेते हैं सेलर कंपनी है। तो हमारी कंपनी को कौन खरीद रहा है, बी लिमिटेड। तो यहाँ पे आ जाएगा बी कंपनी का, यानी बी लिमिटेड, बी लिमिटेड आ जाएगा, यानी परचेज कंसिडरेशन वाले अमाउंट से किसका नाम आ जाएगा, कंपनी का नाम आ जाएगा, ठीक है ना, उस कंपनी का नाम लिख देंगे। पहले यहाँ तक देखिए किसी बच्चे को कोई डाउट, बड़ा आसान चैप्टर है सर, ये मुश्किल बना दिया गया है मार्केट में, बस समझ में आया। सारा एसेट्स लिखना है फटाफट लिख लेंगे, सारी लाइबिलिटी फटाफट लिख लेंगे, और जो पीसी निकाला है वो भी लिख लेंगे। इसके बाद अब कुछ एसेट्स ऐसे भी हो सकते हैं जो कि बायर कंपनी ने ना लिया, बोला ना भैया ना, मैं ये एसेट्स तो नहीं लूँगा। और कुछ ऐसे भी लाइबिलिटी हो सकते हैं जो कि बोले कि नहीं भैया नहीं, मैं तो नहीं लूँगा। यानी बायर कंपनी शायद मना कर सकता है, डिनाई कर सकता है some assets, some assets not taken, possible है ना। और some liability लाइबिलिटी नॉट टेकन। तो यहाँ पे दो बातें होती हैं, दो बातें, दूसरी पहले हम सिंपल वाली समझ लेते हैं, दूसरा जब क्वेश्चन के बीच में आएगा तो वहाँ एक्सप्लेन कर दूँगा मैं। तो जब कोई एसेट्स को टेकन नहीं करेगा तो जो एसेट्स उसने नहीं लिया तो वो पीसी में भी नहीं जुड़ा होगा, आप समझो, क्योंकि हम पीसी में उन्हीं एसेट्स को कंसिडर करते हैं जो एसेट्स हमने लिया है। आपने पीछे इस सिचुएशन वाले क्वेश्चन में देखा था ये एसेट्स नहीं लेंगे तो छोड़ देते थे हम पीसी में निकालने से। तो जो एसेट्स उसने नहीं लिया है उस एसेट्स को यहाँ पे हम बेच देंगे बैंक से। बैंक से ब्रैकेट में ये सोल्ड हो रहा है एसेट्स, कौन सा, विच नॉट टेकन बाय, किसके द्वारा, बायर के द्वारा। जो बायर के द्वारा नहीं टेकन किया गया वो बैंक से बिक जाएगा। सेम लाइबिलिटी भी कुछ बायर बोल सकता है भाई ये बेकार लाइबिलिटी है मैं नहीं लूँगा, तो उस लाइबिलिटी को भी क्या करेंगे, टू बैंक से पेमेंट कर देंगे सन्ड्री लाइबिलिटी। सन्ड्री लाइबिलिटी कौन सा, विच नॉट पे या नॉट टेकन कह दो, विच नॉट टेकन बाय, समझे बात, समझ में आ रहा है सारा? यानी सारे एसेट्स रखे, सारे लाइबिलिटी रखे। अब जो बायर बोल रहा भैया ये एसेट्स तो मैं लूँगा ही नहीं, कोई बात नहीं भाई तू नहीं ले रहा तो मैं बेच रहा हूँ इसे, और वो लाइबिलिटी तो मैं लूँगा ही नहीं, तो भाई कोई बात नहीं मैं लाइबिलिटी का मैं पेमेंट कर देता हूँ, यही तो हो सकता है। अब बात आती है रियलाइजेशन एक्सपेंस की। अगर हम रियलाइजेशन एक्सपेंस की बात करें, रियलाइजेशन एक्सपेंस की अगर हम बात करें तो मैंने कहा था कि इसको हम बाद में समझेंगे, तो वो टाइम आ गया है समझने का। रियलाइजेशन एक्सपेंस में दो पॉइंट्स हो सकते हैं सर। सर दो पॉइंट कौन से हो सकते हैं? या तो आपका रियलाइजेशन एक्सपेंस बायर पेड करेगा, बायर पेड करने के लिए तैयार होगा, मैं पेड कर दूँगा। अगर बायर पेड करता है रियलाइजेशन एक्सपेंस, या फिर रियलाइजेशन एक्सपेंस कौन पेड करेगा सर, सेलर पेड करेगा। सर दो ही बातें हो सकती है। रियलाइजेशन का खर्चे का पेमेंट होता है ना, जो हम बंद कर रहे हैं, लिक्विडेशन एक्सपेंस भी बोलेंगे हम, एडवांस नाम हो गया लिक्विडेशन एक्सपेंस, और सिंपल नाम है कंपनी को बंद करने का खर्चा। या तो बायर कंपनी जिम्मेदारी ले ले के भैया मैं पे करूँगा, तुझे चिंता करने की बात नहीं है, और या तो फिर सेलर कंपनी बोल दे मैं इसको पे करूँगा, तुझे कोई देखने की जरूरत नहीं है। अब सेलर कंपनी अगर पे करता है तो कोई टेंशन नहीं है, अगर ये पेड करता है तो सिंपल ट्रांसफर कर दो उसको कहां पे, रियलाइजेशन में, क्योंकि सेलर कंपनी उसको पे कर रहा है। ट्रांसफर कहां कर दीजिए, रियलाइजेशन में। लेकिन बायर कंपनी पेड कर रहा है तो यहां दो कहानी घूम के आ जाती है सर।
एएस फोर्टीन जो इसके ऊपर एप्लीकेबल होता है, कई बार सवाल के बीच में एएस फोर्टीन डाल देगा तो आप ये मत सोचना क्या आ गया, वो कुछ नहीं है, बोल रहा है एएस फोर्टीन के अकॉर्डिंग करना है। एएस फोर्टीन कहता है कि इन केस ऑफ अगर बायर पेमेंट करने के लिए तैयार होता है कोई भी रियलाइजेशन का खर्चा, तो वहाँ दो केस होगा, या तो वो डायरेक्टली पेड करेगा, डायरेक्टली मतलब भैया लिक्विडेटर को बुलाएगा, बोल इधर आ तू और पैसा ले जा भाई, या तो डायरेक्टली पेड करेगा, या फिर क्या करेगा, सेलर को बोलेगा तूने रखा है तू पेड कर दे, मैं तुझे पैसे दे दूँगा, यानी रीएम्बर्स कर देगा, या तो क्या करेगा इनडायरेक्टली पेड कर देते हैं, जिसको बोला जाता है टेक्निकल वर्ड में रीएम्बर्स करना। अगर डायरेक्टली पेड करेगा तो सेलर के बुक में कोई काम नहीं है, नॉट एंट्री। सेलर को क्या मतलब भैया, बायर समझेगा क्या कर रहा है नहीं कर रहा, वो अपने बायर एंट्री में डन करेगा। अगर रीएम्बर्समेंट हो रहा है तो यहाँ पे दो कहानी घूम के आएगी सर, कितनी कहानी आएगी सर, या तो रीएम्बर्समेंट में सारा पैसा करूँगा, या फिर मैं बोलूँगा भाई तूने बीस हजार खर्च करे मैं तो पंद्रह ही दूँगा। या तो रीएम्बर्समेंट फुल अमाउंट होगा या फिर होगा पार्ट में। सर अगर फुल अमाउंट हुआ रीएम्बर्समेंट और अगर पार्ट में हुआ तो सर फुल अमाउंट रीएम्बर्समेंट अगर हमें बायर कंपनी कर रहा है तो भी हम रियलाइजेशन अकाउंट पे, क्योंकि पेमेंट किसने किया है इसका, पहले पेमेंट करा है बायर ने, नहीं पहले पेमेंट करा है सेलर ने और उसके बाद करा है बायर ने। इनडायरेक्टली का मतलब क्या है, पहले पेमेंट करा है किसने, फिर बायर ने। तो इस सिचुएशन में आपकी इच्छा है कि आप इसे रियलाइजेशन में दिखाना चाहते हैं या नहीं दिखाना चाहते। अगर आप इसे रियलाइजेशन में दिखाना चाहते हैं तो एक बार यहाँ पे बैंक के नाम से पेमेंट करेंगे और फिर इधर दोबारा रिसीव भी कर लेंगे, यानी दोनों साइड बैंक बैंक आ जाएगा। इससे बेहतर होगा कि मैं कहूँगा कि भैया आप इसे दिखाइए मत, not show in seller book. और थोड़े जब इसके एडजस्टमेंट एंट्री ये सारी चीजें देखेंगे तो और क्लियरिटी हो जाएगा। अब इसके अंदर भैया जब पार्टली पेमेंट करेगा तो मान लेते हैं जितना पैसा हमें नहीं मिलेगा वो तो सैलरी पे करेगा, तो एक्स्ट्रा अमाउंट जो भी होगा ट्रांसफर कर देंगे कहाँ पे सर, रियलाइजेशन अकाउंट में। सर इसका मतलब एक एग्जांपल भी मैं लिख देता हूँ ताकि आपको क्लियरिटी मिल जाए थोड़ा सा, और ये बहुत बेसिक सी बात है, मैंने पता नहीं इतना सारा क्यों लिख दिया। मान लेते हैं कि पच्चीस हजार का एक्सपेंस था और आपको रीएम्बर्स, रीएम्बर्स सिर्फ जो हुआ था वो हुआ था बीस हजार, तो जो पाँच हजार आपने एक्स्ट्रा पेड किया that is transfer to realisation account bank के नाम से, ठीक है। अब खर्चे की बात करें तो यहाँ पे आ जाएगा टू बैंक और टू बैंक में आ जाएगा आपका रियलाइजेशन एक्सपेंस, या फिर आप इसे liquidation expense, winding up expense कुछ भी कह सकते हो, रियलाइजेशन एक्सपेंस के नाम से आ जाएगा। अब आपको समझना है, आपको तय करना है, ये एक रियलाइजेशन एक्सपेंस कई बार आपको दिखेगा क्वेश्चन में और कई बार नहीं दिखेगा, तो कब दिख जाएगा और कब नहीं दिखेगा उसकी बातें मैंने पीछे बता दी हैं। समझ में आई बात आपको? क्या हर बार रियलाइजेशन एक्सपेंस यहां पे आएगा? नहीं सर, डिपेंड करेगा पेमेंट कौन कर रहा है इसका। जो पेमेंट कर रहा होगा उसके अकॉर्डिंग देखेंगे रियलाइजेशन एक्सपेंस लेना है या फिर नहीं लेना है। चलिए सर, अब हम यहां पे जब इस अकाउंट को क्लोज करेंगे तो पहले जब क्लोज होता था तो यहां से निकलता था प्रॉफिट या फिर निकलता था लॉस। अगर प्रॉफिट निकलता था या फिर लॉस निकलता था, इन सभी को ट्रांसफर कर दिया जाता था। कहां कर दिया जाता था? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। लेकिन खैर पुरानी बातें छोड़ो, यहां पे प्रॉफिट एंड लॉस को बांटा नहीं जाएगा क्योंकि यहां पे इक्विटी शेयर होल्डर में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अगर यहां पे निकलता है इस साइड में तो क्या निकलेगा? टू नेट प्रॉफिट। और नेट प्रॉफिट कहां ट्रांसफर हो जाएगा सर? ट्रांसफर हो जाएगा इक्विटी शेयर होल्डर में, क्योंकि इस पे अधिकार इक्विटी शेयर होल्डर का है। अगर इधर निकला तो क्या निकलेगा? नेट लॉस। कहां ट्रांसफर हो जाएगा? इक्विटी शेयर होल्डर में। ठीक है, ये अकाउंट समझ में आया आपको पूरा, बेसिक सा सिंपल सा है। अब आ जाते हैं हम इस अकाउंट पे। सर ये है हमारा share holder account. Share holder मतलब मालिक, मालिक कौन होता है? लाइबिलिटी होता है बिजनेस के ऊपर। तो लाइबिलिटी अकाउंट पे बताएं तो जितने भी बैलेंस शीट के अंदर लाइबिलिटी थे, जितने भी बैलेंस शीट के अंदर लाइबिलिटी थे, सभी को यहां ट्रांसफर कर देंगे। कहां ट्रांसफर कर देंगे? इक्विटी शेयर। जनरल एंट्री सोचना, आपने थोड़ा बहुत अगर पढ़ा हो, अगर मैं बोलूं तो इक्विटी शेयर कैपिटल को डेबिट करेंगे, वहां से खत्म होगा, टू क्या कर देंगे? इक्विटी शेयर होल्डर को कर देंगे। अगर मुझे पैसा देना हुआ इक्विटी शेयर होल्डर को तो पहले हम अपने बैलेंस शीट से लाइबिलिटी खत्म करेंगे, बोलेंगे आ जा भाई equity share capital account debit to equity share holder, और एक और एंट्री कर देते हैं हम इक्विटी शेयर होल्डर और बाद में कर देते हैं बैंक में। जनरल एक बात बता रहा हूं, ऐसे होगा, हमें इसकी एंट्री समझनी है पहले। तो हम इक्विटी, इक्विटी शेयर होल्डर में जाके क्या लिखेंगे, समझे? इसका मतलब सर इक्विटी शेयर होल्डर जो है, इक्विटी शेयर यहां पे आ जाएगा सर, यहां पे जितने भी रिजर्व एंड सरप्लस है वो सारा यहां पे आ जाएगा, और जो चीजें एसेट्स में है वो चीजें कहां आ जाएगी यहां पे, जो चीजें लाइबिलिटी में है वो जा रहा है कहां पे, क्रेडिट में, और जो चीजें एसेट्स में है वो चला जाएगा डेबिट में। अब बताओ अगर रियलाइजेशन से लॉस आया तो बैलेंस शीट में तो वैसे एसेट्स में दिखता है लॉस, तो अगर रियलाइजेशन से लॉस आया तो यहां आ जाएगा, देखो बाय में है तो टू में आ जाएगा, किससे आ जाएगा, रियलाइजेशन ब्रैकेट में। अगर रियलाइजेशन से प्रॉफिट आया तो बाय साइड में आ जाएगा, बाय रियलाइजेशन, और ब्रैकेट में क्या है, प्रॉफिट। ठीक है, अगर हमारा पुराना कोई प्रिलिमिनरी एक्सपेंस वगैरह है, कोई हमारा प्रिलिमिनरी एक्सपेंस वगैरह है, जो कि वैल्यू लेस एसेट्स के कैटेगरी में आता है वो यहाँ आ जाएगा। वैल्यू लेस एसेट्स क्या होता है, कुछ बच्चे नए होंगे उनको समझ में नहीं आ रहा होगा। ऐसे एसेट्स जो कि बैलेंस शीट के अंदर दिखाया जाता है लेकिन वो किसी काम का नहीं होता, जैसे कि हमारा प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, अंडरराइटर कमीशन या फिर discount on issue of share, वो एसेट्स में से धीरे धीरे राइट ऑफ करके हम दिखाते हैं, तो उसको बोलते हैं क्या हम, वैल्यूलेस एसेट्स। उसको सिर्फ हमें बैलेंस करने के लिए रखा जाता है, ना कि उसे बेचा जा सकता है हमें, ठीक है। अब सर यहाँ पे दोनों साइड मिसमैच होगा, तो मिसमैच को मैच करने के लिए आप क्या किससे मैच कर दोगे, पीसी से। तो आपने टू में लिख देना है sir purchase consideration, sir purchase consideration, purchase consideration. ये हमारा इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट हो गया तैयार। अब इस पीसी को हमें डिस्चार्ज करना है ना सर, इसको आप इक्विटी दे सकते हो, प्रेफरेंस दे सकते हो, कैश दे सकते हो, जो भी देना था जैसे हमने सीखा था। तो पहले हम इन दोनों बायर की एक दो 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 करके सीखते हैं, ज्यादा ज्यादा टेंशन हो जाएगा, तो हम सिर्फ पहले दो सीख रहे हैं, इसको भी बाद में देखेंगे। क्लियर? पहले हम क्या देख लेंगे, एक ये अकाउंट और ये अकाउंट। अगर प्रेफरेंस शेयर है तो प्रेफरेंस शेयर सर इसमें नहीं आता, इक्विटी शेयर होल्डर अकाउंट है, प्रेफरेंस शेयर का लिए अलग से अकाउंट बनाया जाता है, ठीक है ना। तो हम सिर्फ यहाँ क्या लेके चलेंगे, इक्विटी शेयर। हालांकि मैंने वहां पे लिख दिया था कि यहाँ पे जितने भी, कहाँ गया भैया, कि शेयर कैपिटल मैंने इक्विटी लिखा है तो सिर्फ इक्विटी शेयर। अगर प्रेफरेंस शेयर होगा तो भाई साहब मैं बना ही देता हूं, प्रेफरेंस शेयर का तो बना ही देता हूं, तो ये बन जाएगा प्रेफरेंस शेयर होल्डर अकाउंट, और बाय साइड में क्या आ जाएगा, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। क्या आ जाएगा बाय साइड में, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। और सर टू साइड में क्या आ जाएगा, टू जो भी पेमेंट होगा उसको मैं यहां पे थोड़ा सस्पेंस रख रहा हूं पेड के नाम से और स्टार बना देता हूं, और इसके ऊपर भी थोड़ा सा स्टार बना देता हूं क्योंकि जब तक क्वेश्चन नहीं आएगा आपको समझ में नहीं आएगा वो चीजें क्या बोलना चाह रहा हूं। सभी बताओ रियलाइजेशन समझ में आया? फिर से दोबारा बोलता हूं, सारे के सारे एसेट्स लिख दोगे, कैश लिखना ही नहीं, लिख, नहीं लिखना वो क्वेश्चन पे डिपेंड करेगा। सारे लाइबिलिटी लिख दोगे, इसके बाद सारे एसेट्स को बेचना नहीं है, उसी एसेट्स को इस साइड बैंक में दिखाना है जिस एसेट्स को बायर कंपनी ने नहीं लिखा। सारी लाइबिलिटी को पेमेंट नहीं कर सकते, सिर्फ उसी लाइबिलिटी का पेमेंट करना है जिसपे बायर कंपनी ने नहीं किया। उसके बाद रियलाइजेशन एक्सपेंस में भी यहां पे आ भी सकता है और रियलाइजेशन एक्सपेंस यहां पे नहीं भी आ सकता है, डिपेंड ऑन सिचुएशन। इसके बाद सर एक एंट्री और, क्योंकि प्रेफरेंस शेयर होल्डर को जब हम पेमेंट करते हैं तो हो सकता है कि हमें पेमेंट कम मिला हो, यानी प्रेफरेंस शेयर होल्डर के पेमेंट पे नुकसान या फायदा हो सकता है। अगर प्रेफरेंस शेयर होल्डर पे हमें क्या होता है सर नुकसान, तो हम बाय में लिख देंगे, फायदा होता है तो टू में लिख देंगे। जब एंट्री आएगा तो एंट्री में हम देख लेंगे, अभी हम इसके ऊपर ज्यादा फोकस नहीं करने वाले, ठीक है।